दोस्तो वेलकम टू हंगरी स्पिरिट्स चैनल स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में दोस्तो आपने देखा प्रोमो में के असीम रियाज के साथ हुए मामले के बाद बारस छाबडा को सभी घरबाले कहते हैं कि तुने यह ज़्यादा कर दिया जाएगा तो इसमें काल कोर्टी के लिए नाम मैक्सीमम लोग जो है पारस चाबडा का नाम लेते हैं तो उसके बाद हमको प्रोमो में दिखाई देता के पारस चाबडा उठके चले जाते हैं सभी करते हैं पारस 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 ऐसा प्रोमो हमने देखा तो होता क्या है होता क पारश च्छाबड़ा नहीं मानते के मैं जेल का दिखा रही हूं नहीं मानते वो समझते के असीम ने मुझे को प्रवोक किया था और इसलिए वो चले जाते हैं और रफ्यूज करते हैं जेल जाने से के मैं नहीं जेल जाउंगा तो दोस्तों आपको पता है कि पिछले बिग पुल्टी में चले जाए तो फिर वो श्री संद्र बुल बुल करता होगा अपना बुरी विस्तर उठाके वहाँ पे जेल में चले जाते थे लेकिन एक बंदा जो है जेल में जाने से मना कर देता है बिग बारा की मैं बात करना हूं वो थे शिवासीश वो बिग बास के बार बाती हैं बिग बास 13 अहां पर फाराश चाबड़ा जब जेल जाने से मना करते हैं बिग बास पारेश चाबडा को देते हैं एक कड़ी सजा तो वो सजा क्या होगी बिग बास पारेश चाबडा के लिए बहुत सारे धेल सारे जूते भेज देते हैं उसाथ में भेज देते हैं पॉलिश के चलो भाईया तुमारे ये सजा है के सभी जूते पॉलिश करो हो सकता है जूते यूनिट के हो सभी के हो जैसे शिरी सांथ को एक बार बरतन माजने की सजा दी थी ना कि पूरे परड़क्शन के बरतन रख दिये थे वो सारी राद माजता रहा था तो अब पारस चाबड़ा को करने पड़ेंगे बिग बॉस के तीम के सभी के धेर सारे बोग पता ने किसके हैं जूते पॉलिश तो क्या आप खुश हैं सजा से या कोई और सजा होनी चीज़ है आपके हिसाब से जेल ला जाने की तो यह अब कैसे होता है स्टैपर साइप यह हम देखेंगे एपिसोड में तो आप जोड़े रहे हैं देखते हैं चैनल Hungry Spirits थेंक यू सो मच subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel